जो प्रवक्ता बैठी वो उस पार्टी की है जो उत्तर प्रदेश के चुनाव में दो सीटें पाई थी, पश्चिम बंगाल में शून्य पाई थी और प्रदेश दर प्रदेश ये हार रहे हैं। लोकतंत्र में आपका विश्वास नहीं है और आप लोकतंत्र का बाजा बजा रहे हैं।
ठीक है।
एक बात मैं और कहूंगा, इन्होंने कहा एक नाम नहीं लिया, मैं कहूंगा एक नाम अधीर रंजन चौधरी ने ले लिया।
जी।
अच्छा नहीं लगा जब उन्होंने कहा P A P P U. मैं फिर बताता हूं, P A P P U, Pappu.
कि अडानी महाशय जो प्रधानमंत्री मोदी के बहुत परम मित्र हैं, उनकी कृपा से 609वें नंबर से दूसरे नंबर के सबसे अमीर आदमी बन गए, आपके प्रमोटर्स को भी पछाड़ दिया। 140 बिलियन डॉलर उनकी वेल्थ हो गई 8 बिलियन डॉलर से। किसकी कृपा से? मोदी जी की कृपा से। एक छत्र राज्य उनको करने दिया गया एयरपोर्ट पर, पोर्ट पर, शिपिंग में, फूड एंड एग्रीकल्चर पे, रिन्यूएबल एनर्जी पे, सीमेंट पे, वो लगातार छाए हुए हैं।
जी।
एक मिनट, और मैं अपनी बात यही कहकर समाप्त करती हूं कि बड़े गहन आक्षेप लगे हैं उन पर, उन पर स्टॉक मैनिपुलेशन का, उनको ओवर वैल्यू करने का और राउंड ट्रिपिंग शेल कंपनी से संदिग्ध पैसा देश में लाने के आरोप लगे हैं। वो डिफेंस में है, वो पोर्ट में है, वो एयरपोर्ट में है। ये सरकार जानना भी नहीं चाहती कि किसका संदिग्ध पैसा आ रहा है। और 2 घंटे 40 मिनट 2 दिन बोलने के बाद मोदी जी अडानी का नाम नहीं ले पाए। और इसीलिए सवाल यह है कि मोदी जी अडानी जी की जांच कराइए। आज सदन जब गूंज रहा था मोदी अडानी भाई भाई और जांच कराओ, जेपीसी चाहिए, मौनी बाबा मौन तोड़ो, तो ये दिख रहा था कि प्रधानमंत्री असहज थे।
जी, पूरी तैयारी से आई हैं आप आज।
आप भले कितने आंकड़े गिरा लीजिए, लेकिन अस-, बिल्कुल आना भी चाहिए, आप कितने भी आंकड़े गिना लीजिए, लेकिन असलियत यह है कि प्रधानमंत्री का गला सूख रहा है, और गला इसलिए सूख रहा है क्योंकि वो अडानी स्कैम में घिरे हुए हैं और उनका मौन यह पूरा देश देख रहा है।
जी जी। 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 ठीक है। जी जी।
अमित जी देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि नरेंद्र मोदी जी के नाम के नारे आज संसद के पटल पर गूंजे, मोदी मोदी। और ये क्या है, ये पूरे देश की जनता भी यही कह रही है, मोदी मोदी। उनके दिल में मोदी है, वो जानते हैं एक व्यक्ति है जो सारे भ्रष्टाचारियों पे, परिवारवादियों पे भारी है और उस व्यक्ति का नाम है नरेंद्र मोदी जी। और आज ये कहना गलत नहीं होगा, एक अकेला सब पर भारी, नफरत भ्रष्टाचार की राजनीति है बुरी तरह हारी। क्योंकि नरेंद्र मोदी जी ने यह दिखाया किस तरह से आप देश को आगे बढ़ा सकते हैं और वो सवाल उठाए जो देश की जनता उठा रही है।
जी।
मैं सबसे पहले बताना चाह रहा हूं, नरेंद्र मोदी जी ने कहा कीचड़ उसके पास था, गुलाल मेरे पास था, जो जिसके पास था उछाला, और जितना ये कीचड़ फैलाएंगे उतना ही कमल खिलेगा। आप देखिए, समझिए इस बात को, 2014-2019 भारतीय जनता पार्टी को पूर्ण बहुमत मिला। यहां पे जो प्रवक्ता बैठी वो उस पार्टी की है जो उत्तर प्रदेश के चुनाव में दो सीटें पाई थी, पश्चिम बंगाल में शून्य पाई थी, और प्रदेश दर प्रदेश ये हार रहे हैं। दूसरी बात, नरेंद्र मोदी जी ने एक और बड़ी करी, अमीश देवगन जी, उन्होंने कहा कि आप जब सत्तारूढ़ रहते हैं तो भ्रष्टाचारी होते हैं, जब विपक्ष में आते हैं तो भी नकारात्मक राजनीति करते हैं, केवल आलोचना करते हैं।
जी जी।
और ये इसलिए है, आप देखिए, हर चीज का विरोध करना, अनुच्छेद 370 का विरोध करना, भव्य राम मंदिर का विरोध करना, सीएए का विरोध करना, और क्या उदाहरण दिया प्रधानमंत्री जी ने, अनुच्छेद 356 लगाया 90 बार कांग्रेस की सरकार ने और इंदिरा गांधी जी ने 50 बार। इसका मतलब लोकतंत्र में आपका विश्वास नहीं है और आप लोकतंत्र का बाजा बजा रहे हैं।
ठीक है।
एक बात मैं और कहूंगा, इन्होंने कहा एक नाम नहीं लिया, मैं कहूंगा एक नाम अधीर रंजन चौधरी ने ले लिया।
जी।
अच्छा नहीं लगा जब उन्होंने कहा P A P P U, मैं फिर बताता हूं, P A P P U, Pappu, वो अपने नेता राहुल गांधी को पप्पू बुला रहे थे। अमीश देवगन जी आप बताइए।
अडानी का जाल हमने नहीं बिछाया प्रभु, अडानी का जाल तो मोदी जी ने बिछाया है पूरे देश में। अडानी जी जिनकी आठ बिलियन डॉलर होती थी आय, मतलब उनकी नेटवर्थ, वो 140 बिलियन डॉलर हो गई। अडानी जी जिनको डिफेंस का डी नहीं पता था, वो डिफेंस के सबसे बड़े प्लेयर हो गए। मोदी जी इजराइल जाते हैं, वापस आते हैं, दो महीने के अंदर अडानी जी को एमआरओ का, स्मॉल आर्म्स का सारी मैन्युफैक्चरिंग मिल जाती है एल्बिट के साथ। मोदी जी बांग्लादेश जाते हैं, बांग्लादेश से वापस आते हैं, 25 साल का पावर कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है। श्रीलंका के तो पावर मिनिस्टर और पावर ऑफिशियल्स ने भी क्या कहा कि मोदी जी ने कहा कि ये अडानी जी को प्रोजेक्ट जाना चाहिए।
जी जी।
तो ऐसे तमाम किस्से हैं।
तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ।
और साथ में है रॉबर्ट वाड्रा, ये वही रॉबर्ट वाड्रा है जब कांग्रेस की सरकार थी तो एयरपोर्ट पे लिखा होता था नाम से इनकी जामा तलाशी नहीं होगी और ये देश के जमाई हैं। तो क्या इस पे राहुल गांधी कुछ उत्तर देंगे? दूसरी तस्वीर दिखाता हूं, संवैधानिक पद पे बैठे हैं अशोक गहलोत, ये क्या कर रहे हैं गौतम अदानी के साथ? इन्होंने तो कहा गौतम भाई आए हैं, निवेश लाए हैं, बहुत अच्छा है। तो राहुल गांधी को बताना चाहिए ये कौन सा रिश्ता है, बताइए। और मैं एक और तस्वीर दिखाता हूं जो बड़ी महत्वपूर्ण है, ये इंदिरा गांधी जी की तस्वीर है। देखिए कैसे भोज कर रही है टेबल पे बैठ के धीरूभाई अंबानी जी के साथ। ये क्या दर्शाता है? क्या इंदिरा गांधी जी भी किसी समूह को आगे बढ़ाती थी?
ये बताएं। लेकिन मैं बताऊंगा ये क्या है, खोखले तर्क होते हैं, इनमें ज्यादा दम नहीं होता है। आज मुद्दा क्या है? मुद्दा यह है कि अगर अदानी का समूह भ्रष्टाचारी है, गलत करता है, कानून तोड़ता है, तो ये बताइए कांग्रेस की छत्तीसगढ़ में सरकार है, यहां पे माइनिंग की इनको लीज दी गई है, भूपेश बघेल जी क्यों दी है बताइए? राजस्थान में 1600 हेक्टेयर लैंड सोलर पार्क के लिए दिया गया है अदानी ग्रुप को, तो अशोक गहलोत जी बताएंगे कि ये कैंसिल हो।
ठीक है जी, सुप्रिया जी भी तस्वीरें दिखा रही हैं।
एक मिनट रुक जाइए प्लीज।